मंत्री महोदे सभापती महोदे मैं प्रस्ताव करता हूँ कि जम्मू और कस्मीर आरक्षन अधिनियम 2004 का संसोधन करने वाला विधेक पर विचार किया जाए और विधेक को प्रारित किया जाए मन्य अध्यक्जी आज इस महान सदन के सामने मैं दो प्रस्ताव लेकर उपस्तित हुआ हूँ एक जम्मू कस्मीर की राज्यकी स्थीती को देखते हुए वहाँ पर जो राष्ट्रपती सासन अभी चल रहा है उसकी अधिको छे मा और बढाने का प्रस्ताव है और दूसरा जम्मू कस्मीर के सम्मिदान के सक्षन 5 और 9 के तहट जो आरक्षन का प्रावदान है उसमें भी संसोधन करकर कुछ और ख्षेत्रों को जोडने का प्रावदान है मन्य अध्यक्जी सबसे पहले मैं जम्मू कस्मीर के अंदर राष्टपदी सासन की अधि को बढाने का जो प्रस्ताव लेकर में आया हूँ इसके बारे में सदन के सामने मेरा पक्स रखने का पसंद करूँगा महोदय ये बील जो में लेकर आज आया हूँ वो बील का मुल तत्व ये है कि दो जुलाई से छे मात तक जम्मू कस्मीर के अंदर राष्टपदी सासन की अधि को बढाया जए 28 डिसंबर 2018 को राष्टपदी सासन का अनुमोदन यही गुरू ने किया था और राजे सभा का अनुमोदन प्राप्त करने के बाद राष्टपदी सासन लागू किया गया था 20 जिनको महोदय पीडीपी सरकार के पास बहुमत नहीं रहा जम्मू कस्मीर संविधान के तहट जब बहुमत किसी का नहीं रहता है तो राजेपाल महोदय सभी दलों से बात करने के बाद राजेपाल सासन को लेकर आते हैं और जब किसी भी दल ने सरकार बनाने का अपना डावा पेस नहीं किया कोई बहुमत की स्थिती नहीं बनी तो राजयपाल महोदय ने 6 मैने के लिए जमुकस्मी सम्विधान के तहट राजयपाल सासन डाला 21 नवेंबर 2018 को कुछ सुचनाय प्राप्त हुई विधायकों की खरीद फरोक और होर्स्टेडिंग के मामले भी सामने आने लगे और लंबे समय तक अस्तीरता थी तो राजयपाल महोदय ने नीने किया कि 20 नवेंबर 2018 को विधान सभा को भंग कर दिया जाए और 20 नवेंबर 2018 को सुनी हुई विधान सभा को भंग करने का नीने राजयपाल महोदय ने लिया उसके बाद में 9 डिसेंबर 2018 को राजयपाल सासन की अवधी समाप्त होती थी उसको ध्यान में रखकर धारा 356 का उप्योग करते हुए 20 दिसेंबर 2018 से राश्ट्रपती साशन वहां से अमल में है महोदय राश्ट्रपती साशन का समर्थन राज्यसभा ने 3 जानवरी 2019 में किया और 3 जनवरी 2019 का जो समर्थन राज्यसभा से प्राप्त था राश्ट्रपती महोदय को जो अधिकार प्राप्त थे वो 6 माह के बाद मतलब 2 जुलाई 2019 को पूर्ण हुए इसलिए मैं बिल लेकर प्रस्ताव लेकर सदन के सामने उपस्तित हुआ हूँ कि 6 माह के लिए ये राश्ट्रपती साशन को बढ़ाया जाए क्यूकि अभी राज्यसभा में विदान सभा का अस्तित्व नहीं है महोदय चुनाव आयोग ने भी इसके पहले जमुकस्मिल प्रसाशन भारत सरकार सभी राजनितिक दलों से बात करकर और वहां की कानून और व्योस्ता की स्थिती और ये दर्म्यान में आने वाले कुछ जैसे रमजान आया भी अमनाथ यात्रा आएगी ये सब चीजों को संग्यान में लेते हुए चुनाव आयोग ने भी नीने किया है कि इस साल में बाद में वो चुनाव कराने का फैसला करते हैं और इसको राज केंद्र सरकार को सुचिक कर दिया वहां बोलने का मोका मिलेग आप तसली से बुरिएगा मुझे कोई आपती नहीं ना मैं टोका टोकी करूंगा मेरी अपेक्सा है ना आप टोका टोकी करूंगा ये महत्वपूर्ण विशा है देश की जनता के सामने आपके और हमारे दोनों के विचार पहुँच जाए बहुत जरूरी है और लोगों को 15 अगस तक अमनाथ यात्रा होनी है और जिनकी 10 प्रतिसत आबादी है ऐसे गुरजर बकरवाल समुदाए जो पहाड़ियों पर चला जाता है वो लगबग लगबग अक्तुबर के बाद ही वापीस आता है इसलिए इस समय के दोरान चुनाव कराना उचीत भी नहीं था उप इतने ही क्योंकि वहाँ पर विदान मंदल है नहीं राष्ट्रपती महोदय को छे महने से ज्यादा अधिकार ये दोनों सद्नों ने दिया नहीं है तो अब एक दम अत्यनत जरूरी हो गया है कि ये राष्ट्रपती सासन का काला अधी को बढ़ाये जाए और जब तक छे महन का काला अधी बढ़ेगा मैं आसा रखता हूं कि वहाँ पर भी चुना हो जाएगा मैं इतना सपष्ट करना चाहता हूं कि कई दसकों से इन महिनों में चुनाव नहीं हुआ है क्योंकि ये सारी कस्मीर जमू और कस्मीर राजे की विशिश परिस्तितियां होती है तो कई सासन और राष्टपती सासन लगाया जाए मैं कोई राजनितिक टिपणियां इस बारे में अभी करना नहीं चाहता हूं सभी सदस्यों को सुनकर अगर को टिपणी होगी तो जवाब जरू दूंगा मगर साथ बाल राज्यतपाल सासन लगे हैं दो बार राष्टपती सासन कई बार स्थिती ऐसी भी हुई है कि राष्टपती सासन के लिए कानून के अंदर संसोधन कराना पड़ा छे साल तक जमू कस्मिर में चुनाओं नहीं कराया गिए दे महोदय मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि राष्टपती महोदय के सासन में और राजयपाल महोदय के सासन में करिब करिब एक साल की अवधी के अंदर जमू और कस्मिर में बहुत समय के बाद पहली बार आतंक बाद के बिरूद जीरो टॉल्गरंस की नितिक वापित आज़े देश के रक्सामंत्री और तदकलिंगरूमंत्री यहां पर बैठे हैं एक साल के अंदर आतंक बाद की जडो को जडो से उखाडने के लिए उनकी जडो को हिलाने के लिए और सभी तरके इनके तौर तरीकों को नस्यद करने के लिए इस सरकार ने कोई कसर नहीं चोड़ी है मैं बाद में इस पर डिटेल बात करूँगा जहां तक विकास का सवाल है पहली बार कई सालों से पंचायत के चुनाव नहीं कराए जाते थे समिधान संसोदन 73 और 74 हो गया था मगर जम्मू कस्मीर के लोगों को इसका फाइदा नहीं होता था यही एक साल के अंदर पंचायत क चुनाव कराए गए 4,000 पंचायतों में 40,000 पंच सरपंच आज जनता की सिवा करें और महोदय में इतना ही नहीं 3700 करोड रूपया जम्मू कस्मीर के पंचो का सरपंचो का ग्राम पंचायतों का अधिकार था सिधा उनके हाथ में जाए वो पहुंटता नहीं था उसमें से 700 करोड रूपया आज सीधा पंचायत के बैंक एकाउंट में ट्रांसफर करने का काम यह भारती जनता पार्टी की सरकाने कर दिया और महोदय इसका सर्टीपिकेट आने के बाद तुरंट ही और 3000 करोड रूपया जम्मू कस्मीर की 4000 पंचायतों को हम देने के लिए तयार बेठे हैं और पंच सरपंच भी बहुत अच्छा काम और एक बात विसेश मैं सदन को बताना चाहूंगा पक्स विप जम्मू कस्मीर में हमने रक्त तरंजित चुनाओ देखें सबके मन को दूख होता था दिल में मलाल होता था कि चुनाओ के अंदर रक्त क्यूं धर्ती पर बहा जा रहा है चार चालीस जार पदों के लिए चुना हुआ अध्यक्स महोदय एक भी व्यक्ति की जान नहीं गई है एक भी व्यक्ति की जान पूरा संसत का चुना हुआ जम्मू कस्मीर के हर मत दाता ने वाट डाला अपने मतादिकार का प्रयोग किया मत पतिसत भी बड़े है और हिंसा भी नहीं हुई है यही दरसाता है कि स्थिती लॉइन ओडर सरकार के कंट्रोल में अध्यक्स महोदय जहां तक विकास का सवाल है धेर सारे नए इनिसिटिव भारतिय जनता पार्टी की सरकार में किया है और पहली बार जम्मू कस्मीर की जनता के महसूस कर रही है कि जम्मू और लदाक ये भी जम्मू कस्मीर राज्य के हिस्से है क्षेत्रिय संतुलान को नहीं समाला जाते है मुझे कहने में कोई आपत्ती नहीं मैं आकरों के साथ इसको सिद्ध कर सकता हूं जम्मू और लदाक के क्षेत्र की अवग्या की जाते है हमने अवग्या किसी की नहीं कि किसी का नहीं चिना है मगर जिसका अधिकार था उसका अधिकार उसको पहुचाने का काम नरेंद्र मोली सरका नहीं पहली बाप किया और मान्यत सभापती महोदा अध्यक जी इसके कारण जमुक शेत्र के अंदर लदाक के शेत्र के अंदर एक पहली बार जनता संतोस का अनुभव करें कोई भी वर्सों से लंबी मसले थे मैं देश के प्रदान मंत्री और तत्कालिंग गुरू मंत्री जी को सदन पर रेकोर्ड पर अभी नंदन देना चाहता हूं कि पहली बार एक साल के अंदर ये सभी मसलों को एड्रेस किया गया ज्यादातर मसलों को निप्ता दिया गया जमु कस्मीर से पाक उक्क्यूपाई कस्मीर से आये हुए जो सरणार थी थे उनका मसला हो पस्चिम पाकिस्तान से आये हुए सरणार थी थे उनका मसला हो उनके स्टेट सब्जेक का विशय हो हर विशय के अंदर इनिसिटिव लेने का काम ये राष्ट्रपती सासन के दोरा हुआ है बंकर नहीं बनते थे जाने चली जाती थी मवेसी मारे जाते थे पसुदर मारा जाता था कोई मुवावजान नहीं मिलता था 50,000 रूपया एक भेंस मारे जाने पर और संख्या सिमीद करे बगर देने का काम इंधरेंद्रमोधी सरकार के दर्मयान हुआ है और स्रीमा पर रहने वाले एक एक व्यक्ति की जान का अमुल्य जान है इसका बहुत महत बहुत है इसके लिए पैसों का विचार नहीं किया जाना चाहिए अद्यक से 15,000 बंकर बनाने की बात थी उसमें से 4400 बंकर बन चुके हैं मैं सदन को आस्वासन देना चाहता हूं कि जो स समय सारणी स्रीमा राधना स्रीजी जी तै करकर गए है वो समय सारणी एक भी दिन लेट करे बगैर 15 के 15,000 बंकर बनाने की बहुत सारी बाते हैं करने के लिए सदन के सभी सदर से जब इस पर बोलेंगे मैं इसके जवाब में काफी सारी बाते बताऊंगा भी मगर मैं इतना सपष्ट करना चाहता हूं कि जम्मु कस्मीर में लोक तंत्र बहार रहे ये भारती जन्ता पार्टी की सटगार की सरवोच प्राथमिकता है इसमें हम जरा भी लिपापोची नहीं करना चाहते हैं और जम्मु कस्मीर के अंदर सांती बहाल रहे हैं कानून का सासन बहाल रहे हैं और आतंकवादियों की जड़ समेत उखाडने के लिए कारेवाई यो जिसके लिए दिये सरकार कटीबदी इसलिए मैं आपके माध्यम से सदन के सभी सदस्यों को अपील करना चाहता हूँ कि मैं जो प्रस्ताव लेकर आया हूँ उसके पक्स विपक्स से उपर उठकर जम्मु कस्मीर की जनता के लिए सरहदी राज्य है पडोसी देश से जमीनी सिमा सटी हुई है देश की सुरक्सा के मूद्दों के लिए वहाँ की जनता के कल्यान के लिए इस प्रस्ताव का समर्धन करे और एस सदन सक्ति प्रदान करे और छे महिने के लिए राश्टपती सासन करने के लिए महुद्देग मैं दूसरा प्रस्ताव लेकर आया हूँ जिसमें जम्मू कस्मीर के समीदान के सेक्षन पांच और नौ के तहट जो आरक्षन का प्रावदान है उसमें थोड़ा बदलाव करकर कुछ नएक सुत्रों को जूड़ने का प्रस्ताव लेकर आया हूँ महुद्देग जम्मू कस्मीर आरक्षन कानून 2004 के तहट 43% वर्टिकल आरक्षन का प्रावदान जम्मू कस्मीर के समीदान के अंदर हुआ है जिसमें अनुसीची जातियों को 8 प्रतिसत अनुसीची जन जातियों को 10 प्रतिसत पीछड़े इलाकों में रहने वाले लोगों को 20 प्रतिसत और कमजोर निर्धन लोगों को 2 प्रतिसत और नियंत्रण डेखा से लगे हुए एक्षित्रों के निवासियों के लिए 3 प्रतिसत मैं आज जो प्रस्ताव लेकर आया हूँ ये वास्तविक नियंतरन रेखा से लगेक्षित्रों के निवासों के लिए जो 3% आरक्षन है इसके अंदर वो 3% के अंतरगत ही इंटरनेशनल बॉर्डर के नद्दीक रहने वाले लोगों को भी आरक्षन का फाइदा मिलना चाहिए ये प्रस्ताव लेकर आये इसका कारण है जाहे LOC हो चाहे LAC हो चाहे इंटरनेशनल बॉर्डर हो तीनों सिमाओ पर जो घाउं बसे हैं उनको उनकी हार्ट सीप एक समान है तीनों के उस और पाकिस्तान का कब्जेवाला कास्मेरिया तो पाकिस्तान है गोलाबारी करते हैं जिससे बच्चों को अपनी पढ़ाई लिखाई में सात्यत के रखने में बड़ी दिक्कत आती है। मार्क लाने की क्षमता प्रभावीत होती है। इसलिए उनको यह रिजर्वेशन दिया जाता है महुदे। और जब कानून बना लोगों को भी मिलना चाहिए। आरक्षन का फाइदा लेना चाहिए। और राष्टपती सासन के दोरान राज्य में नया कानून या तो कानून में संसोधन करने का विधान मंदल का जो अधिकार है वो संसद में नहीं थे। इसलिए ये प्रस्ताव को लेकर मैं आया हूँ। और महुदे इससे जम्मू क्षेतर के करीब करीब साड़े तीन लाख नागरिकों को इसका फाइदा होगा। सांबा और जम्मू जिल्ले के लोगों को फाइदा होगा। कठुआ के सतर गाओं, सांबा के 133 गाओं और जिल्ला जम्मू के 232 गाओं को उसको फाइदा होगा। के साथ यह मैं प्रस्ताव को लेकर उपस्तित हुआ हूं मैं सदन को विनंति करता हूं आपके माध्यम से महोदय कि इस प्रस्ताव को जम्मु कस्मीर के इंटरनेशनल बॉर्डर पर रहने वाले बच्चों के लाब के लिए इसको भी अनुमोधन करे और आरक्षन के अंदर इंटरनेशनल बॉर्डर के बच्चों को भी समाहित किया जाए इतना निवेदन करकर मैं मेरी बाद